जय श्री राम। बहुत स्वागत है आपका आपके अपने खास कार्यक्रम में। मैं हूं आपके साथ ACHARYA RAJ MISHRA। हम प्रतिदिन दिन की शुरुआत करते हैं और प्रतिदिन हम किसी ज्योतिषी से संपर्क कर पाएं ये बड़ा मुश्किल होता है कि कोई ज्योतिषी प्रतिदिन का हाल हमें बता पाए। जब भी हम किसी संपर्क करते हैं, हमसे भी लोग कॉल करते हैं, तो हम छह महीने आपका कैसा होगा, साल भर कैसा होगा, अगला महीना कैसा होगा, ये तो सभी लोग बताते हैं। लेकिन प्रतिदिन की आज मेरा दिन कैसा होगा, कल का मेरा दिन कैसा होगा, ये जानना बड़ा मुश्किल होता है। लेकिन हमारी दिनचर्या में कुछ ऐसी चीजें होती हैं जो हमें ये बता सकती हैं कि हमारा आखिर आज का जो दिन है वो किस प्रकार का व्यतीत होने वाला है। हमारे यहाँ शास्त्रों में नियम था कि हम पहले प्रतिदिन पूजन करते थे, पूजा करके ही घर से, दीपक जला करके घर से जनरली निकलने का नियम है, पूजन करके घर से निकलने का नियम है। अच्छा, बहुत सारी फिल्मों में या बहुत सारे सीरियल में या बहुत सारे धार्मिक सीरियल्स में आपने चीजें देखा होगा कि दीपक बुझ जाए तो उसको अपशकुन माना जाए, अरे दीपक बुझ गया, कुछ गड़बड़ होने वाला है। किसी भी शुभ कार्य से पहले दिया जलाने का नियम है। कुछ भी शुभ कार्य अगर हमारे धार्मिक शास्त्र के अंतर्गत किया जाएगा तो दिया सबसे पहले जलाया जाता है। दीपक क्यों रोज पहले जलाया जाता था? दिया का प्रयोग पूजन करते वक्त क्यों आवश्यक है और क्यों उसको जलाया जाता था? दीपक जलाने से आप ये पता कर सकते हैं कि आज का जो मेरा दिन है वो किस प्रकार व्यतीत होगा, अच्छा व्यतीत होगा या बुरा व्यतीत होगा। ये बहुत वाक्य में बहुत एक सटीक ज्योतिष का नियम था जिसको पहले लोग प्रयोग किया करते थे। क्या परिस्थिति थी पहले? बहुत सारे आप पुरातन ज्योतिषियों के पास जाएंगे ग्रामीण क्षेत्रों में तो एक दिया अपने सामने वो जला करके रखते थे, ऐसा भी उनके साथ नियम था। तो जब भी आप दिया जलाएं उससे आप ये समझ सकते हैं कि आपका दिन अच्छा होगा या बुरा होगा। कैसे? आपने दिया जलाया और दिया में तेल होते हुए भी, बत्ती बेहतर होते हुए भी यदि आपका दीपक बुझने की परिस्थिति में हो रहा है तो इसका तात्पर्य यह है कि आपका दिन अच्छा व्यतीत होने वाला नहीं है। आपको दिन में बहुत सारी प्रॉब्लम फेस करनी होगी। आपने दिया जलाया, ठीक है, उसकी परिस्थिति कैसी हो रही हो, उसकी लौ कांप रही हो, ऐसे सीधी नहीं जा रही हो, हवा नहीं चल रही है, लेकिन यदि फिर भी उसकी लौ में कंपन हो रहा है, इसका तात्पर्य यह है कि आपका दिन बेहतर नहीं होने वाला है, आपका दिन आज खराब जाने वाला है। आपने दिया जलाया और उसमें से चट-चट की आवाज, बहुत बार ऐसा होता है ना कि दीपक जला उसमें चट-चट की आवाज निकल करके आती है, तो ये आपके दिन में आने वाली काफी सारी समस्याओं की सूचना देता है, आपका दिन बेहतर नहीं होने वाला है। आपने दिया जलाया, उसकी लौ बाईं तरफ की ओर जो है वो जा रही है, तो इस परिस्थिति में आप ये सोच लीजिए कि आपका दिन खराब होने वाला है। तो हम किसी मार्गदर्शक के पास ना जाकर के इन छोटी-छोटी चीजों के माध्यम से भी अपने दिन में होने वाले अच्छे और बुरे परिस्थितियों को जान सकते हैं।
यदि परिस्थिति खराब दिख रही है, मुझे दिख रहा है कि नहीं ये मुझे अच्छे संकेत नहीं दे रहा है, तो मैं सुंदरकांड की कोई भी चौपाई उठाइए और पढ़ लीजिए, या घर से निकलते वक्त माता पिता को प्रणाम कर लीजिए, परमात्मा को प्रणाम करके और घर से निकलिए, निश्चित रूप से आपको कामयाबी मिलेगी। तो ऐसे बहुत कार्यक्रम मैं आपके लिए लेकर के आता रहूंगा। आप मेरे साथ लाइव कार्यक्रम में भी जुड़ सकते हैं। लाइव जानने के लिए आप चैनल को फॉलो करके रखें और उसके साथ आप मुझे कॉल कर सकते हैं, जान सकते हैं, व्हाट्सएप के थ्रू जान सकते हैं, मेल के थ्रू जान सकते हैं। कोई उपाय करना चाहते हैं, कोई रत्न रुद्राक्ष इत्यादि प्राप्त करना चाहते हैं तो आप मुझे कॉल कर सकते हैं। जय श्री राम, बहुत धन्यवाद।